दोस्तों हिमाचल दस्तक लाइब में आप सभी का एक बार दस्तक लाइब में हिमत शर्मा और जैसा कि आज कल करोना काल चल रहा है तो करोना काल के समय में लोग परिशान हैं लगतार करोना की खबर हैं तो हम ने एक नई मोहिम के शुरुआत की हैं जिसमें हम आपको पॉजिटिव खबरों की और भी ले जाने का प्रयास करेंगे और इसी कड़ी में हम पहुंचे हैं सोलन जीला के सादपुल क्षेतर के रोडा गाओं में और इस गाओं की एहमियत जो है वो यहां की इस हिमाचल क्षेतर के लोगों को और अन्य राजियों के लोगों को भी जो है वो पिछले तीन साल पहले ही पता चली है क्योंकि मैं जिस क् यह मंदिर वन रहे। इस मंदिर का निर्मान कारिय अभी वी जारी है। और जैसा कि हमें मालूम है इस सथान के व में बताया गया है। ह हमारा जो रामचरित मानस में इस प्लिए में चप Shri Ram को जिए बना जारी। हम इसके जानकारी को लेकर आपके बीच आए हैं और हमारे बीच होंगे अभी कुछ समय बाद बाबा अमर्देब जी जो इस मंदिर के संस्थापक है जिन्होंने इस विशाल मंदिर को बनाया है और जैसे कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये हनुमान जी की ग्यारा मुखी प्रतिमा है जो बहुत विशाल प्रतिमा है और पूरे हिमाचल में इस तरह की प्रतिमा नहीं है और पूरे भारत की अगर बात करें तो भारत में भी शायद ही किसी क्षेतर में इस तरह की ग्यारा मुखी हनुमान की प्रतिमा होगी और आभी हम आपको और दर्शन करवाए इस मंदिर में जो प्रतिमाए भगवान के स्थापित किये गई है इसमें बहुत से देवी देवताओं को स्थापित किया गया है और आने वाले समय में कुछ और मुर्तियों की स्थापना यहां पर होगी तो कि क्या इस मंदिर की विशेष्टा है और क्या कुछ इस मंदिर में जो है वो किया जा रहा है उस को लेके हम आपके सामने आज लाइव हैं और हमारे बीच जो है वो बाबा अमरदेव जी है अमरदेव जी आपका स्वागत है और सर हमें बताएं कि ये जो रामालोक मंदिर है पिछले तीन साल पहले ही इस मंदिर की जो है वो स्थापना की गई तो ये मंदिर कैसे आप यहां इस मंदिर की स्थापना हुई और क्या इसके पीछी का इतिहा से थोड़ा हमें उसकी जानकारी दें इस मंदिर की अस्थापना भगवान बालमी की के आदेशा नुसार पर्वु स्रीराम को जो उन्होंने बंगमन के समय जब उनके आस्रम में बगवान बालमी की के तो उन्होंने उनसे 14 अस्थान बताये थे जिसमें से एक यह ग्री रूड़ा जो इस अस्थान का नाम है वो है और यह भगवान बालमी की के बानी को सत्त करने के लिए परवुसरी राम ने इस को अस्थान को अपना निवास, अस्थान और बास्त्विक रूप में ये पर्वो सरी-्राम का महल है, सुरीवनश का महल है और इस मंदिर का निरमान का महल है इसलिए राजपुतान सहली में किया जा रहा है और यह जो महल भनने जा रहा हुं है यह अभी रामलोक के नाम से प्रसिद्ध है लेकिन आने वाले बर्सों में ये किंग ऑफ एद्या प्रिठ्वी पती महाराज दसरत जी के दसरत महल के नाम से प्रसिद्ध होगा जिन में से इस महल के एक हिस्से का नाम कनक भवन के रूप में पर्वु सिरी राम का निवास अस्थान वो सिरी राम लोग होगा बाबाजी क्या विशेष्टा है इस मंदिर के रहेगी हिमाचल वैसे ही देवी देवताओं का जो है वो राज्य कहा जाता है तो ऐसे राजियों में एक और भव्य मंदिर का निर्माण क्या मकसद रहा है इस मंदिर के निर्माण के लिए बास्तविक में इसका मकसद भगवान सिव और सब्तरिसी जाने मेरे लिए तो यही है कि हम जो अपने यग करते हैं तो जिन्वी भगवान के, जिन्वी देवी देबताओं के सब्तरिस्यों की किरपा से, भगवान सिव की इच्छा से मुझे दर्शन हुए, हम उनको साफशात रूप में यहाँ पर बिराजमान करना चाहते थे, और वो उस फल के रूप में आज स्री राम लोक में विराजमान है चाहे वो पर वो स्री राम का पूरा परिवार जो अन्यत्री संसार में कहीं भी अस्थापित नहीं बलकि अध्या में भी नहीं है और यहाँ पर ग्यार मुखी हनुमान जी पंच मुखी हनुमान जी माता काली माता दुर्गा और ये हमने माता हाट कोटी में वादा किया था तो माता दुर्गा महिसा सुर्मरदनी स्री रादा क्रिसन जी सनी देव आजकल लोग यमराज की पूजा कर रहे हैं भैसे पर बैठाके, बास्तविक में सनी देव की अस्थापना और सनी देव की परतिमा देखनी हो, तो वो आपको रामलोग में मिलेगा, चुकि वो गिद्ध पर विराजमान होते हैं, और हमारी सारी च्छाओं को पुर्ण करते हैं, वो रामलोग के कोसा ध्यक्ष भी हैं, औ और यहां पर भगवान सिव, माता पारबती, जिनके सामने हमेशा पर वो सिर्ञाराम विराजमान हैं, जो संसार में कहीं नहीं है, यहां पर ऐसा सिवलिंग हैं, जिसमें कलास परवत अंकित है, जो अपने आप निर्मित हुआ है, सवैंबू है, और नव्ग्रह यहां पर क्राइन sì यहां पर विराजमान और संसार के पालन करता सिरजन करता संगहार करता भगवान ब्रह्मा जी भगवान वुष्ण जी और भगवान सिव यहां विराजमान है और चुकी बैकुंठ लोग जाने का जो रास्ता है वो नाग लोग हो करके जाता है इसलिए भी कुछ दिनों से यहाँ पर नाग लोग का निर्मान शुरू किया गया है नाग लोग की विशेष्टा ये रहेगी कि जिनको काल सर्फ दोस होता है पित्री दोस होत होता है क्योंकि काल सर्फ दोस्त के चौद में पदम नामक योग के दोस्त के कारण ही किसी को ग्रहस्त को संतान नहीं होता तो वो सब यहाँ पर सिर्फ नाग का जोरा और उनको दूद चराने मातर से उनका उसी समय उसी च्छन काल सर्फ दोस्त से उनको मुक्ति मिल और उनको संतान भी प्राप्त होगा यह नागलों की बिस्था होगी जहां तक मेरी जानकारी है और मुझे भी पूरा अनुवान है कि हिमाचल में यह पहला ऐसा स्था लोगा जहां पर देवी देवताओं के इतनी ज्यादा मुर्तिया विराजमान होंगी तो इतने सारे देव विराजमान है जहां पर सभी देवी देवताओं के मालिक हैं और उनकी सेवा के लिए यह यहां पर विराजमान है 27 नच्छत्र, 9 ग्रह, 12 रासियां, 10 दिसाएं, अश्ट सिद्धियां, नवनिदियां, रिद्धि सिद्धियां, जितने भी देवी देवता हैं, 33 करोर, नाग, किनर, गंधर, सभी यह विराजमान हैं, और सभी को राम जी के आसिरबात की जुरत हैं, चुकि उन्ही के आसिरब सभासे और चौदर ब्रमान का संचालन करेंगे, इसलिए यहां पर आपको यह सारा समागम देखने को मिल रहा है, बबाजी, इतने सारे देवी देवताओं के एक साथ दर्शन, यह कितना फल जो है, वो किसी श्रधालू को दे पाएंगे, बास्त्विक में कहा जाता है, कि इनसान को अगर आपने अंत समय में राम नाम मुख में नहीं लिया, तो उनको मौक्ष की प्राप्ती नहीं होती, लेकिन बास्त्विक राम जी का सरुप किसी को दिखा ही नियास तक, पता ही निया कैसा है, तो इनसान जिसने एक बार भी परवु सिरी राम का दर्शन कर लि गा, और दर्शन के बाद अगर वो निरंतर राम का नाम लेते हैं, कोई जोरी निया दुबारा यहां पर आएं, लेकिन अगर वो घर में भी उनको याद करते हैं, नाम लेते हैं, तो उनको अबस मौक्ष प्राप्त होगा, और उनको गती मिलेगी, अब भाब जी जैसा हम कर रहे थे, कि तीन साल पहले तक इस स्थान पर किसी भी तरह का मंदिर नहीं था, सिर्फ एक जंगल जैसा यहां पर होता था, तो यह आपके मन में कहां से विचार आया, कि यहां पर जो है वो प्रभु श्रीर राम जी का स्थान है, और यहां पर इतना भव्य मंदिर बनना अराद्य देवें उपर मुस्री राम है, तो यह भगवान सिभ की इच्छा है, चुकि भगवान सिभ का यह सस्राल है, माता पारवती के पिता जी का राजा, राजा हिमाचल, उनका राज है यह, यह राजा हिमाचल का राज्य है, और इसी बज़े से भगवान सिभ ने अप प्त्रिस्यों की च्छा है और भगवान सिव की च्छा है जब हम यहां पर आये थे तो यहां पर जाडियां होती थी कटिली जाडियां बहुत ही छोटा सा जगा 30-35 का था लेकिन आज अश्ट सिद्धी नभ निदियों ने रिद्धी सिद्धीयों ने कभी किसी संपदा की समर है यह दुनिया के सबसे बड़े राजमहलों में सेख होगा जब यह निर्मान अभी तो हो रहा है क्योंकि जो प्रित्वी पती है वो दुनिया में सिर्फ एक हुए किंगाउ फैद्या प्रित्वी पती महाराज दसरत जी यह उनका महल है यह महल एक सो आठ गुम्मदों से स सोबित होगा जो अन्यत्र संसार के किसी भी राजमहल में नहीं है जहां तक हमने देखा है नहीं है बहुत बड़ी बात और एक चीज जो इस मंदिक को लेके रहती है कि इसका निर्मान जो है वो काफी महंगी जो धात्वें हैं और महंगे जो पत्थर हैं बेशकीमती कितना इस भवेता इस भवेता पर कितना खर्चा जो होगा अगर उसका भी कुछ हमें हमारे दर्शकों को पता चले अभी तक इस मंदिल पर जो निर्मान कार पर खर्च हुआ है वो 117 करोर के करीब हो गया है और बाकी जितने करोर भी लगेंगे उसकी मुझे कोई चिंता न इंसान से धन लेने की कोई आवस्चकता नहीं होती हम हवन के द्वारा मेरी तो इच्छा हम तपस्वी हैं और तपस्वियों का तेखी कारे होता है यग्गे करो हवन करो और उससे जो प्राप्त हो वो पर्वुसरी राम को अर्पन करो तो मुझे जो भी यग्गे से अर्व होती है तो भाबना की होती है और विष्वास की होती है व हमारे पास जब तक परवुसरी राम की इच्छा है मेरा विष्वास है कि हम किंग ऑफ हैद्या का वो दसरत महल यहां स्थापिक करने में अवजिश्य सफल होगे और पूरे हिमाचल परदेश ही नहीं पूरे बिस्त में हिमाचल परदेश का ये भारत वर्स का जम्बू दीब का आर्या वर्स का नाम होगा और ये बास्तम में पूरे ब्रमान की सक्ति का केंद्र होगा दुनिया में कोई भी इनसान हो अगर वो उपर वो सिरी राम का असिरवाद पाना चाहते हैं तो यहाँ पर आ करके उनको उनका असिरवाद में लेगा पर वो इस संसार से मुक्त हो जाएंगे 84 लाख यूनिया से उनको मुक्ती मिलेगी जैसे जितने भी हमारे धार्मिक स्थाल है पूरे भारत वर्ष में उनकी अलग अलग एक महता रहती है हमारे इस रामालोक मंदिर की क्या महता रहेगी क्या महतो रहेगा जो यहाँ दर्शन करेगा उसको किस तरह के सुख मिलेंगे क्या उसके कश्ट दूर होंगे तो फ़ज़ा उसके अगर प्रकाश आपकी तरफ से ड़ला जाए थी संसार में जो सिरी राम लोग है सिरी राम लोग की अस्थापना में एक संकल्प है कि किसी का कोई भी कश्ट हो वो सिर्फ सिरी राम जी के दरसन से ही प्रवु सिरी राम के उनके कष्ट दूर हो जाएंगे यही इस अस्थान का सबसे बड़ा महत्त होगा क्योंकि प्रवु सिरी राम के आदेश से ये स्रिष्टी जो है वो नबगरों के द्वारा देवी देवताओं के द्वारा संचालित होता है और वो सब प्रवु सिरी राम के अधिन है तो सबसे बड़ा महत्त होगा क्योंकि कोई भी कारे कोई भी कष्ट कोई भी दुख वो सब यहाँ पर खत्म हो जाएंगे और जैसा कि हमने आपको कहा यहाँ पर नागलोग की भी अस्तापना हो रही है तो जो नागलोग से लाब मिलने वाला होगा इस स्रिष्टी को वो सब मिलेगा उसका कारण है कि हर मनिस्ट जो है पांच रिन लेके उत्पन होता है देव रिन, पित्री रिन, गुरू का रिन, माता-पिता रिन और नाग रिन ये पाचो रिन से, अगर किसी को मुक्ती पाना होगा तो उसके लिए वर्बु सिरिधाम के लोक में आना, उनके लिए निवारे भी है और उसके घरसं से, ये पाचो रिन से वो मुक्त हो जाएंगे बाबाजी, बहुत बहुत शुक्री आपका, आपका समय हमने लिया और हम अपने दर्शकों को दिखाना भी चाहेंगे, क्या कुछ यहां पे निर्मान चल रहा है दोस्तों जैसा बाबाजी ने हमें बताया कि 108 गुमबद जो की पूरे विश्व में महराज दर्श्व में, तो उनका यह भवियर मंदिर बन रहा है और यह इसकी भवयता आप देख सकते हैं, आभी निर्मान कारियों अधुरा हैंभी पूरा नहीं हुआ है लोगडाउन है, लोगडाउन के राणद यहां जो है निर्मान कारियों आप देख सकते हैं इस भव्या मंदिर के निर्मान में अभी तक लगाई जा चुके हैं और और करोडो की धनराशी जो है इस मंदिर के भव्या निर्मान में लगाई जाएगी दोस्तों मैं आपको इस मंदिर के आसपास का नजारा दिखाता हूँ किस प्रकार के जो है यहां पे कितना खुबसूरत नजारा जो है इसके आसपास का है वो आप देख सकते हैं ये जो आप सड़क देख रहे हैं ये सोलन मुख्याले से चैल की और जाने वाली सड़क है और जहां तक जिला मुख्याले से दूरी की बात करें इस मंदिर की तो ये लगबग 30 किलमेटर दूर जो है वो मंदिर सादुपुल खेतर में आता है और इस मंदिर का निमान करें भी पूरा कर लिया जाएगा तो दोस्तों मैं आपको जो है इस मंदिर के अंदर जो मूर्तियां स्थापित हैं उनके बारे मैं बताऊंगा उनके दिखाऊंगा कैसे कैसे मूर्तियां स्थापित की गई है और कुछ और भी जो है मूर्तियां यहां काफी अभीबुत महसूस करेंगे क्योंकि इस मंदिर में जो मूर्थी अबनी है हिमाचल में शायद ही किसी मंदिर में इतनी भवय और इतनी बड़ी-बड़ी मूर्थी आपको देखने को मिलेगी और इस थान के ये प्रवेश दुआर रहेगा और इस प्रवेश दुआर की म जो और चलते हैं अन्दर काफी भवय और काफी विशाल मंदिर है तो दोस्तों मैं मंदिर की खाशा जा रहा हूं और इसकी हाइट आप देख सकते हैं अन्य मंदिरों पर जो है वह काफी विशाल का ये आपको दरवाजे मिलते हैं लेकिन इस मंदिर का दर्वाजा जो है लगबग चार फीट का है तो ये काफी छोटा दर्वाजा रखा गया है और इसके पीछे पीछे जो है कारण जो मैंने बाबा अमदेव जी ने मुझे बताया वो काफी अच्छा मुझे लगा क्योंकि आप देख सकते हैं मुझे भी आप देख सकते हैं यहां बहुत से देवी देवता विराजमान है लॉक्टण है तो इसकारण जो है मंदिर को बंद रखा गया है यहाँ पे जो है किसी प्रकार के भगत आपको नहीं दिख रहे हैं क्योंकि इन दिनों जो है वो मंदिरों को पूरी तरह से बंद किया गया है करोना के कारण तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे गनपती जी महराज है इसके लावा शिव जी है पारवती जी है और यह पंच मुखी हनुमान जो है यहाँ विराजमान है आप दिख सकते हैं खर मुखी जो है एक दिया यहाँ पर जला कर रखा गया है तो पूजा जो है वो रोज़ाना इस्थान पर की जाती है और जैसा कि मैं आपको मंदिर के दरवाजे को लेकर बात कह रहा था तो दरवाजे की विशेषता यह है जैसा कि बाबा अमरदेव जी ने हमें जानकारी दी उनके अनुसार जो है वो मंदिर में जब आप जाते हैं तब भगवान के आगे जुकते हैं मैंने जितने भी मंदिरों में गया हूं मैंने कहीं भी इस प्रकार का प्रविश नहीं देखा है तो यह काफी अलग चीज इस मंदिर में देखने को मिली है और आप देख सकते हैं काली माता और भगवान शिव की यहां पर प्रतिमा है काफी बड़ी विशाल का प्रतिमा है आप देख सकते हैं और यह भी धातु की बनी प्रतिमा है काफी बड़ी है और लगभग लगभग यह 15 फुट या 15 से 20 फुट के बीच में यह प्रतिमा है तो कहीं आश्ट धातू जो है वो प्रयोग की गई है यह आप देख सकते हैं मादुर्गा है और तो यह देख सकते हैं आप मादुर्गा काफी विशाल मूर्तियां यहां आप देख सकते हैं निर्मान कारे अभी भी चल रहा है यह राधा क्रिशन की मूर्ति है भगवान क्रिशन और माता राधा तो इनकी मूर्तियां यहां पर स्थापित है आप देख सकते हैं नकाशी जो की गई है सारा लकड़ी वुडन वर्क जो है इस पूरे मंदिर में जो है किया गया है तो ये भी एक अलग से विशेष्टा इस मंदिर की है कुछ और ये शनी देव जैसा भी हमें बाबा आमर देव जी ने बताया कि हर जगा शनी देव भैंसे पर विराजमान रहते हैं जो की उनके अनुसार गलत है भगवान शनी देव गरुड उनका वहन होता है और भगवान यम्राज है उनका वहन वह भैंसा होता है तो उनके अनुसार यह प्रथा गलत है कि भगवान शनी देव को भैंसे पर नहीं गरुड पर बैठे विराजमान होना चाहिए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ और यहां पर देखिए आप प्रभू श्री राम लक्ष्मन माता सीता मगवान हनुमान और तो यह आप देख सकते हैं यहां पर पूरा राम परिवार यहां पर मौजूद है काफी भव्य यह मूर्तियां आप लोग जब इसको लाइव खुद आके यहां इस मंदिर में आके देखेंगे तो आपको बहुत ही आनन्द और सुक की अनुभूती होगी इस मंदिर में आने के बाद और यह मूर्ति है यह आप देख सकते हैं भगवान विष्णू भगवान ब्रह्मा और भगवान महेश यह इनके मूर्तिया हैं काफी विशाल यह मूर्तिया हैं लग भग लग भग जहां तक हमारा अनुमान है तो यह आप देख सकते हैं पंच मुखी यह भगवान शिव हैं और इस तरह की भारत वर्ष में देखी होंगे किसी भी मंदिर में तो इस मंदिर की बहुत सी रूप भगवान के देखने को मिलेंगी यह आप देख सकते हैं यहां पर दिया गया है कौन-कौन से विराजमान है भगवान यहां पर मैं कोशिश करूंगा अपने मुबाइल में आपको दिखान भगवान-परशुराम जी और भगवान-परशुराम जी की भी यहां पर मुर्टी विराजमान है मुपकी जिएगए यह आप देख सकते हैं किपने मुर्टिया है और ये आप देख सकते हैं गनपती जी विराजमान है और उसके चारों और जो है नव ग्रह नव ग्रह जो है यहाँ पर विराजमान किये गए हैं तो दर्शकों आपको इस तरह की जो एक स्थान पर इतने अधिक देवी देवताओं की प्रतिमा है शायद ही आपने किसी मंदिर में देखी होंगी और हर एक प्रतिमा का अपना एक अलग से धार्मिक महत्तो है तो दोस्तों बाहर के और चलते हैं देखते हैं यह जो है मुख्यदवार यहां का रहेगा और गुमबद जैसे आप देख सकते हैं यहां पर काफी गुमबद बने हैं तो दोस्तों यह था रामा लोक मंदिर रोडा यह जगह है जिला सोलन से जिला सोलन का यह रोडा स्थान है सादपुल के नजदीक है और सोलन मुख्याले से जो है यह 30 किलोमेटर की दूरी पर स्थित यह मंदिर है जिसका की अभी निर्मान कारिया चल रहा है और जैसा मैंने जानकर रही दी 117 करोड से जो है विशाल और भवय मंदिर बनने जा रहा है जिसके निर्मान कारे पूरा होने पर आप इसकी भवयता को देख सकेंगे और फिलहाल अभी के लिए इतना ही हम रोजाना इसी तरह से कुछ ना विशेश जानकरियों के साथ आपके साथ होंगे कुछ विशेश मंदिरों के साथ आपके साथ जुडेंगे जैसा कि आपने पिछले कल देखा होगा माशूर्णी की आरती हम ने आपको दिखाई थी तो इसी तरह से कुछ ना कुछ हम नया एक positive सोच के साथ आप लोगों को कोई साथ जुड़ेंगे तो फिलाल अभी के लिए धन्यावाद